आईएएस और आईपीएस अधिकारी हमेशा अपने कामों को लेकर चर्चा में रहते हैं। कोई अपनी दबंगई से सबके दिलों पर छाप छोड़ता है तो कोई अपने नम्र व्यवहार के चलते जनता का दिल जीत लेता है। लेकिन अगर ऐसा हो कि कोई आईएएस और आईपीएस ऑफिसर अपनी शादी को लेकर चर्चा में आ जाए तो थोड़ा सा अलग मैटर हो जाता है। ऐसे ही दो आईएएस और आईपीएस अधिकारी अपनी शादी को लेकर काफ़ी चर्चा में आए थे। इन दोनों ने वैलेंटाइन डे पर शादी कर अपनी शादी को यादगार बना दिया था और तो और ये शादी उन्होंने अपने ऑफिस में ही की थी। हम बात कर रहे हैं पश्चिम बंगाल के हावड़ा ज़िले में हुए आईएएस अधिकारी और आईपीएस प्रेमिका की शादी के बारे में। इन दोनों ने वैलेंटाइन डे के दिन शादी की थी। आईएएस अधिकारी तुषार सिंगला, जो कि 2015 बैच के बंगाल कैडर के ऑफिसर हैं, इन्होंने आईपीएस सिमी से शादी की थी, जो bihar cadre की 2018 बैच की आईपीएस है। सिमी पटना में तैनात हैं और दोनों अधिकारी पंजाब के रहने वाले हैं। दोनों के बीच प्रेम हुआ और आखिरकार दोनों ने शादी करने की सोची। दोनों ने marriage registration करवाया और इसके बाद अपने करीबियों की मौजूदगी में शादी के बंधन में बंधे। जहां इस दौरान तुषार फॉर्मल लुक में नजर आए तो वहीं लाल साड़ी में सिमी बहुत ही खूबसूरत नजर आ रही थी। इन दोनों की शादी को लेकर कई सारे सवाल भी उठाए गए। वो इसलिए उठाए गए क्योंकि इन्होंने अपने दफ्तर में ही शादी की। इन्होंने शादी को लेकर पंजीकरण संबंधी औपचारिकताओं को पूरा किया और तुषार के दफ्तर में ही शादी का पंजीकरण हुआ और पंजीकरण की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ये जोड़ा पाठ पूजा करने के लिए मंदिर गया। कुछ नियम कायदों को लेकर जब राज्य के मंत्री और हावड़ा जिले के अध्यक्ष अरुण पुरोहित से इस बारे में पूछा गया था तो उन्होंने जवाब दिया था कि इसमें कुछ गलत नहीं है। उन्होंने कहा कि ये गलत नहीं है, रजिस्ट्री के जरिए शादी करना एक कानूनी प्रक्रिया है, इसीलिए इसको लेकर कोई विवाद नहीं है कि सरकारी दफ्तर में शादी हुई है। दोनों लोगों ने पंजीकरण के दस्तावेजों पर बस सिग्नेचर ही किए हैं, इसलिए किसी भी प्रकार का सवाल नहीं उठाया जा सकता। उन्होंने कहा था कि सरकारी दफ्तर में नियम कायदे के साथ ही शादी का पंजीकरण किया गया था। दफ्तर में किसी भोज का आयोजन नहीं था और ना ही कोई पार्टी की जा रही थी। इस बात का कोई सवाल ही नहीं उठता, इसलिए शादी सरकारी कार्यालय में की गई, ये कोई अपराध नहीं। वो अपनी ड्यूटी पर थे और अपनी ड्यूटी निभाना उनके लिए ज़रूरी था, इसलिए ड्यूटी पर रहते हुए ही उन्होंने कार्यालय में शादी करने का फैसला लिया और सिर्फ कागज़ों पर हस्ताक्षर किए। ना कोई उत्सव मनाया गया, ना ही पार्टी, इसलिए ये गलत नहीं है। इन दोनों अधिकारियों ने वैलेंटाइन डे के दिन शादी कर अपनी शादी को हमेशा के लिए यादगार बना दिया। वैसे तो शादी सभी के जीवन का अहम हिस्सा होती है जो हमेशा याद रहती है, लेकिन वैलेंटाइन डे प्रेम का उत्सव है जिसे प्रेमी जोड़े बनाते हैं और इस दिन दोनों आईएएस और आईपीएस ऑफिसर ने शादी कर अपने प्रेम के बंधन को शादी के बंधन में बदलकर इसे हमेशा के लिए यादगार बना दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.